नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास फिफ्थ में ईवीएस के चैप्टर 17 की, यानी कक्षा पाँच के पर्यावरण अध्ययन के अध्याय 17 की। इसका शीर्षक क्या है? फांद ली दीवार। चलिए देखते हैं कि कौन सी दीवार फांदने की बात इस अध्याय में हो रही है। सबसे पहले आप इस जानकारी को देखिए जो आपको अभी स्क्रीन पर दिखाई दे रही है। यहाँ लिखा है, चमकते सितारे इंडियन एक्सप्रेस 2007। इससे तो पता चलता है कि यह अखबार की एक कटिंग है। क्या लिखा है यहाँ पे? अफसाना मंसूरी है तो सिर्फ तेरह वर्ष की, पर वह अभी से दीवार फांद चुकी है। कौन सी दीवार? वह दीवार जो उसकी झुग्गी और बास्केटबॉल कोर्ट के बीच है। समाज द्वारा खड़ी की गई दीवार उस लड़की के सामने जो अपने परिवार को चलाने के लिए बर्तन मांजती है। लिंग भेद की दीवार भी जो उसकी माँ ने उसके सामने खड़ी की थी। आज अफसाना खुद एक बुलंद मजबूत दीवार है मुंबई की नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की। आज वह प्रेरणा है पांच अन्य लड़कियों के लिए जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी को छोड़कर पहुंची है बास्केटबॉल कोर्ट में। आज अफसाना एक सितारा है एक उभरती टीम का। इस टीम ने मुंबई के कई क्लबों की टीमों को अचरज में डाल दिया है। सिर्फ अपनी हिम्मत और थोड़ी सी मदद के सहारे यह टीम पहुंची है जिला स्तर टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में। है ना मज़े की बात? अब चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए शुरू में ही कितना मज़ा आ रहा है। हमें पता चल रहा है कि अफसाना जो है वो किस तरीके से एक हिम्मत के साथ और बहादुरी के साथ में जो है उसने समाज की बेड़ियों की जो दीवार थी उसको लांग दिया है ना। अब देखिए लिखा है एक मुलाकात। किससे मुलाकात? चलिए देखते हैं। हमें अफसाना और उसकी नागपाड़ा बास्केटबॉल टीम के बारे में अखबार में हमने पढ़ा, तब सोचा कि क्यों ना हम इस टीम की लड़कियों से मिले और तुम सभी से इनकी पहचान कराएं। हम मुंबई के Chhatrapati Shivaji terminal railway station पर उतरकर चल पड़े नागपाड़ा की तरफ। स्टेशन से पैदल चले तो नागपाड़ा लगभग 20 मिनट की दूरी पर है। हमने वहाँ अफसाना और नागपाड़ा बास्केटबॉल एसोसिएशन की लड़कियों से बातें की। तुम भी पढ़ो, इनसे हुई हमारी एक मुलाकात। देखिए क्या बातें की। मिलो इस अनोखी टीम से, अफसाना, जरीन, खुशनूर, आफरीन से। ये लड़कियां पहले तो ज़रा चुपचाप थी, जब शुरू हुई तो बस जरीन ने शुरुआत करी बताने की। क्या कहती है जरीन? मेरा घर हमारे इस ग्राउंड के बिल्कुल सामने है। मेरा भाई भी यहाँ खेलता है। मैं अपनी बालकनी में खड़े खड़े लड़कों का खेल देखती रहती। तब मैं सातवीं में पढ़ती थी। जब लड़कों का मैच होता तो बहुत सारे लोग देखने आते।
जीतने वाली टीम को बहुत सराहा जाता, खिलाड़ियों को सभी चीयर्स करते और उनकी हिम्मत बढ़ाते। यह सब देखकर मुझे लगता क्यों ना मैं भी खेलूं, क्या मुझे भी अपना हुनर सबके सामने दिखाने का मौका मिलेगा? तब मैंने हमारे कोच को कुछ डरते हुए पूछा। वे मेरे पापा के अच्छे दोस्त भी हैं। उन्होंने कहा, क्यों नहीं, अगर तुम कुछ और लड़कियों को साथ में ले आओ तो हम तुम्हें भी सिखाएंगे, फिर तुम्हारी भी टीम बनेगी। अब देखिए हमारे सामने कुछ प्रश्न हैं। यह इस अध्याय का सबसे इंटरेस्टिंग पोर्शन है, प्रश्नों के उत्तर देना, है ना? बहुत पसंद है मुझे तो। पता करो, क्या पता करना है? क्या तुम्हारे घर के आसपास भी कोई खेलने की जगह है? तो देखिए मैं बताता हूँ, मेरे घर के पास एक खुला मैदान है जो खेलने के लिए एक काफ़ी अच्छी जगह है। फिर लिखा है वहाँ कौन-कौन से खेल खेले जाते हैं, कौन-कौन खेलता है। तो भाई वहाँ पे ना विभिन्न तरह के खेल खेले जाते हैं, जैसे बैडमिंटन, फुटबॉल, क्रिकेट और हाँ कबड्डी, खो खो, दौड़ कूद आदि। वहाँ हमारे तथा आसपास के मोहल्लों के सभी बच्चे खेलते हैं। फिर लिखा है, क्या वहाँ तुम्हारी उम्र के बच्चों को भी खेलने का आ, मौका मिलता है? तो बिल्कुल खेलने का मौका मिलता है, उन्हें मोटिवेट किया जाता है कि हाँ आप खेलिए, है ना, वगैरह वगैरह। इसके बाद में लिखा है कि वहाँ खेल के अलावा और क्या-क्या होता है। तो मैंने तो वहाँ खेल और खेलों से संबंधित टूर्नामेंट होते हुए देखे हैं। इसके अलावा वहाँ मैंने कुछ और होते हुए नहीं देखा, है ना। कभी कभी सर्दियों के दिन में वहाँ पर धूप में लोग बैठा करते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है, हमने पूछा क्या खेल की शुरुआत करना आसान था? तो खुशनूर कहती है, शुरू में मम्मी पापा ने मुझे मना कर दिया, जब मैंने थोड़ी ज़िद की तो वे मान गए। अफसाना कहती है, मेरी अम्मी बिल्डिंग के घरों में काम करती है और हम बच्चों को स्कूल भेजती है, मैं भी उनकी मदद करती हूँ। मेरी इस बात को सुनकर अम्मी गुस्सा हो गई और कहने लगी, लड़कियाँ थोड़े ही बास्केटबॉल खेलती हैं, काम करो, स्कूल जाओ, ठीक से पढ़ो, ग्राउंड पर खेलने की कोई ज़रूरत नहीं। मेरी सहेलियों ने मनाया और कोच सर ने समझाया तो अम्मी मान गई। आफरीन देखो क्या कहती हैं, हाँ हम लड़कियां हैं इसलिए हमें मना किया जाता है। मेरी दादी बहुत गुस्सा करती है, लेकिन हम तीनों बहनें फिर भी यहाँ खेलने आती है। दादी आज भी हमें डांटती हैं, हमारे कोच सर को भी। दादी का कहना है खेलने के लिए ठीक सामान चाहिए, ताकत के लिए दूध पीना पड़ेगा, इतने पैसे कहाँ से आएंगे। मगर डैडी हमारे मन की बात को समझते हैं, वे हमें खेल के पैतरे भी सिखाते हैं। मेरे डैडी भी अपने बचपन में इसी ग्राउंड में खेला करते थे। उनके पास न खेलने के जूते थे न कोई ख़ास कपड़े, वे प्लास्टिक की बॉल से प्रैक्टिस करते थे। डैडी बताते हैं कि जब बच्चू खान ने उन्हें देखा तो सोचा यह लड़का कितना अच्छा खेलता है, इसे ठीक से सिखाना चाहिए। उन्होंने मेरे डैडी को खेल के कपड़े और जूते दिए। मेरे डैडी बहुत अच्छे खिलाड़ी बन सकते थे, पर घर की जिम्मेदारी के कारण उन्हें यह सब छोड़कर काम पर जाना पड़ा।
इसके बाद लिखा है, उन्हें यह सब छोड़कर काम पर जाना पड़ा और वो चाहते हैं कि हम बच्चे खेलें, अच्छे खिलाड़ी बने। अब बताओ, कुछ प्रश्न है हमारे सामने, क्या है? क्या तुम्हारे घर में किसी ने तुम्हें कुछ खेलने से रोका है? कौन कौन से खेल? तो सुनिए, बचपन में मुझे फुटबॉल खेलने से रोका गया था, ठीक है। फिर आगे क्या प्रश्न पूछा गया है हमसे? आगे हमसे प्रश्न पूछा गया है, किसने रोका, क्यों, फिर तुमने क्या किया? तो मैं बताता हूँ, मुझे मेरे पिताजी ने रोका था। वो कहते थे कि इससे मुझे चोट लग सकती है। फिर मैंने पड़ोस से एक भैया को बुलाकर उनसे पिताजी से बात करवाई और भैया पिताजी को मना लिए। फिर आगे है, क्या किसी ने तुम्हारी मदद की, खेलने के लिए प्रोत्साहित किया? तो मेरे पड़ोस में रहने वाले भैया, मेरे पिताजी और स्कूल की कोच ने मेरी मदद भी की और मुझे खेलने के लिए प्रोत्साहित भी किया, ठीक है। फिर आगे है, क्या लिखा है? हमने कहा अपनी टीम के बारे में बताओ। तो देखो टीम के बारे में क्या बताते हैं। एक लड़की कहती है, शुरुआत में हमें थोड़ा अजीब लगता था, यहाँ पर लड़कियों की यह पहली टीम है ना, जब हम यहाँ प्रैक्टिस करते थे तो कुछ लोग देखने आते, उन्हें लगता कि लड़कियाँ कैसे बास्केटबॉल खेल रही हैं, मगर अब कोई इतने अचरज से नहीं देखता। अब सब मानने लगे हैं कि हम भी अच्छा खेल सकती हैं। अफसाना कहती है, जब हमने खेलना शुरू किया तब मैं ग्यारह साल की थी, तब हमें मैच के लिए किसी और जगह जाना भी मना था। अब दो साल बीत गए, अब हम और जगह भी मैच खेलने जाते हैं, मगर यह हुआ हमारी मेहनत से और कोच सर के सिखाने से। दूसरी लड़की ने कहा, हाँ बहुत मेहनत करते हैं हम, हमारे सर बहुत सख्त हैं, हम साथ मिलकर पहले दौड़ लगाते हैं, फिर कसरत करते हैं। सर हमें अच्छा खेलना सिखाते हैं, बॉल को कैसे अपने पास टिकाए रखना है, दूसरी टीम के खिलाड़ियों को छकाना है, बास्केट में बॉल कैसे डालना है, एक दूसरे को बॉल कैसे कैसे देना चाहिए, दौड़ लगाना, गोल करना, इन सब की प्रैक्टिस करवाते हैं। आफरीन कहती है, सर कहते हैं तुम यह सोचकर मत खेलो कि तुम लड़कियां हो, एक खिलाड़ी की तरह खेलो, अगर कभी छोटी मोटी चोट लगे तो भी खेलते रहो। हम एक दूसरे को सहारा देते हैं, कह देते हैं चल उठ, कुछ नहीं हुआ। अब हमारा खेल भी बहुत अच्छा हो गया है, सब कहते हैं हमारा खेल भी लड़कों की टीम की तरह हो रहा है। एक लड़की और कहती है, हम लड़कों की टीम के साथ भी खेलते हैं, तब हम चाहते हैं कि लड़के भी हमें खिलाड़ियों की नज़र से देखें, हम लड़कियां हैं इसलिए हमें कोई छूट ना मिले। कभी-कभी लड़के हमारे खेल की नकल करते हैं, तब हमें गुस्सा आता है, पर हम उसे एक चैलेंज की तरह लेकर अपनी गलतियां सुधारते हैं। अगर लड़के चीटिंग करते हैं तो हम उन्हें डांट भी देते हैं। चर्चा करो, इसमें हमें क्या चर्चा करनी है, ध्यान से सुनिएगा। यहाँ लिखा है, क्या तुम्हारे इलाके या स्कूल में लड़के और लड़कियाँ अलग-अलग तरह के खेल खेलते हैं? अगर हाँ तो लड़के क्या खेलते हैं और लड़कियाँ क्या खेलती हैं? तो मैं आपको बता दूँ इसके बारे में कि स्कूल में ना सभी बच्चे हर तरह के खेल खेलते हैं, लेकिन कुछ खेल केवल लड़के ही खेलते हैं, जैसे क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल आदि। लड़कियाँ ज़्यादातर बैडमिंटन, बास्केटबॉल, खो-खो ये आदि खेल हैं जो खेला करती हैं। फिर आगे लिखा है, तुम क्या सोचते हो कि लड़के लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में कोई अंतर होता है?
तो सुनिए, लड़के लड़कियों के खेल और खेलने के तरीकों में थोड़ा बहुत अंतर होता है। लड़के लड़कियों की अपेक्षा ज़्यादा कठिन और मेहनत वाले खेल खेलते हैं। आगे लिखा है, तुम्हें क्या लगता है लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए या नहीं? तो सुनिए, मेरा मानना है कि लड़कियां भी लड़कों की तरह कठिन और मेहनत वाला खेल खेल सकती हैं, इसलिए लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर नहीं करना चाहिए। आगे लिखा है, हमने कहा अपनी टीम के बारे में और बताओ। एक लड़की कहती है, हमारी टीम बहुत खास है, हमारी टीम में एकता है, झगड़ा हो जाए तो जल्दी ही सुलझा लेते हैं, जल्दी ही भूल भी जाते हैं, साथ में मिलकर रहना हमने यहाँ सीखा है। हमारी टीम में से कुछ लड़कियों को मुंबई शहर की तरफ से खेलने का मौका मिला। यह मैच शोलापुर में हुआ था। ज़रीन कहती है, जब हम मैच खेलने शोलापुर गए तो उस टीम की बाकी लड़कियां अलग-अलग जगहों से आई थी। वे हमसे ठीक से बात भी नहीं करती थी, हमसे जूनियर की तरह बर्ताव करती थी, हमें बराबर खेलने का मौका भी नहीं देती थी। हमें बुरा लगता था। उस टीम में आपसी सहयोग बिल्कुल भी नहीं था। फिर आगे वो कहती है कि मैच के दौरान जब मैंने बॉल को टीम की एक लड़की की तरफ फेंका तो वह ठीक से पकड़ नहीं पाई। फिर मुझसे, अ, मुझे ही डांटने लगी कि मेरी गलती है। ऐसी ही गलतफहमी में हम वह मैच हार गए। मगर हमारी अपनी टीम में ऐसा नहीं होता। हम एक दूसरे की गलती संभाल लेते हैं। अगर खेल में दूसरे की गलती के कारण गोल न बन पाए तो भी हम चिढ़ते नहीं, सोचते हैं कोई बात नहीं, अगली बार ज़रूर अच्छा करेंगे। एक दूसरे को संभाल लेना ही असली बात है, क्योंकि हम एक टीम के खिलाड़ी हैं। आफरीन कहती है, शोलापुर में खेलने के बाद हमें अपनी टीम की खासियत समझ में आई। हमें पता चला कि हमारा आपसी सहयोग कितना अच्छा है। हम एक दूसरे को समझ लेते हैं, संभाल भी लेते हैं। हर एक खिलाड़ी कितना भी अच्छा हो, अगर टीम ठीक ठीक से साथ मिलकर न खेले तो हम हार भी सकते हैं। टीम के लिए हर खिलाड़ी की ताकत और कमज़ोरी को समझना बहुत ज़रूरी है। अब आगे लिखा है, लिखो। क्या लिखना है, चलिए मैं आपको बताता हूँ। यहाँ लिखा है, क्या तुमने या तुम्हारे किसी दोस्त ने कभी अपने स्कूल, क्लास या मोहल्ले की टीम में खेला है? किसके साथ खेला है और कौन सा खेल? तो देखिए, मैं आपको मेरे बारे में बताता हूँ। मैंने एक बार अपने स्कूल की टीम में खेला था। यह खेल हमने पास के एक स्कूल की टीम के साथ खेला था। हमने खो खो खेला था। इसके बाद लिखा है, टीम के लिए खेलना या अपने लिए खेलने में क्या अंतर है, तुम्हें अच्छा क्या लगता है और क्यों? तो देखिए, टीम के लिए खेलने और अपने लिए खेलने में बहुत अंतर है। जब हम अपने लिए खेलते हैं तो केवल अपने लिए ही सोचते हैं और ख़ुद को जिताना चाहते हैं, लेकिन जब टीम के लिए खेलने में हम सबसे पहले आपसी सहयोग बनाते हैं। जब भी टीम के लिए खेलना होता है तो एक दूसरे को अच्छी तरह समझ लेते हैं, एक दूसरे की गलतियों को संभाल लेते हैं और मिलजुल कर अपनी टीम को जितवाते हैं। मुझे तो टीम के लिए खेलना ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि इससे हमें आपस में मिलजुल कर प्यार से एक दूसरे को आ, समझना आता है। इससे आपस में दोस्ती और एकता बढ़ती है।
फिर आगे प्रश्न है, तुम्हारी टीम अफसाना की शोलापुर वाली टीम जैसी है या नागपाड़ा की टीम जैसी? और अपने जवाब के पीछे का हमें क्यों का जवाब भी देना है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, भाई हमारी टीम नागपाड़ा की टीम जैसी है, क्योंकि नागपाड़ा की टीम में एकता तथा आपसी सहयोग की भावना है। टीम के सदस्य एक दूसरे की ताकत और कमज़ोरी को समझते थे तथा एक दूसरे की गलती को संभाल लेते थे। यही एकता ही उनकी टीम की सफलता का कारण है। हम भी यही चाहते हैं कि हमारी टीम नागपाड़ा जैसी सफल टीम बने। आपसी सहयोग, एकता और एक दूसरे को दोस्तों अच्छी तरह समझने से ही एक अच्छी और ताकतवर टीम बनाई जा सकती है। इसीलिए हम नागपाड़ा की टीम जैसे मिलजुल करके रहते हैं। फिर आगे लिखा है कि टीम में रहते हुए भी टीम के लिए खेलना या सिर्फ अपने लिए खेलने से तुम्हें क्या अच्छा लगता है और क्यों? तो देखिए मैं आपको बताता हूँ भाई, टीम में रहते हुए ना मुझे टीम के लिए खेलना अच्छा लगता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि इससे ना हम टीम को आसानी से जितवा सकते हैं। आपस में एकता, सहयोग, एक दूसरे की गलतियों को संभाल लेने से हम अपनी टीम को अच्छी और ताकतवर टीम बना सकते हैं और हर हाल में हर खेल जीत सकते हैं। लेकिन अगर हम केवल अपने को सबसे अच्छा दिखाने के लिए खेलेंगे तो अपनी टीम को जीत कैसे दिला पाएंगे, है ना? इसके बाद में आगे लिखा है, हम कहाँ यहाँ तक पहुँचे हो, हमने कहाँ यहाँ तक पहुँचे हो, अब आगे क्या? तो हमने कहा, मतलब उन्होंने पूछा कि भाई अब यहाँ कहाँ, यहाँ तक तो पहुँच गए हो, अब आगे क्या करोगे? तो अफसाना कहती है, जब से हम अच्छा खेल रहे हैं तब से हमें कोई, आ, कई जगह जाने के मौके मिल रहे हैं। हम अपने राज्य और शहर के लिए खेले हैं। हम उम्मीद, हमें उम्मीद है कि कड़ी मेहनत करके हम अपने देश के लिए भी खेलेंगे। हाँ, फिर क्रिकेट खिलाड़ियों की तरह हमें भी सब जानेंगे। हम सब चाहते हैं कि हम अच्छा खेलें, अपने इलाके और आगे चलकर अपने देश का नाम आगे बढ़ाएं। भारत की लड़कियां गोल्ड मेडल जीते, यह करके दिखाएं। अब देखिए फिर से इंटरेस्टिंग टॉपिक आ गया है, कौन सा वाला? चर्चा करो। क्या चर्चा करनी है भाई? कि अपने स्कूल या इलाके की तरफ से तुमने किसी खेल या प्रतियोगिता में कभी हिस्सा लिया है और तब तुम्हें कैसा लगा? तो मैं आपको बताता हूँ कि हाँ, मैंने अपने स्कूल की तरफ से खेल में हिस्सा लिया था और तब मुझे बहुत ही अच्छा और चुनौतीपूर्ण महसूस हुआ था। इसके बाद में आगे लिखा है कि क्या तुमने खेलने के लिए दूसरी जगह, क्या तुम खेलने के लिए दूसरी जगह गए थे और कैसी थी वह जगह, तुम्हें दूसरी जगह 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 जाना कैसा लगा? तो मैं आपको बता देता हूँ कि हाँ, हम खेलने के लिए पंजाब गए थे और वह जगह बहुत ही अच्छी थी। मुझे दूसरी जगह जाना बहुत अच्छा और मनोरंजक लगा। फिर आगे है कि क्या तुमने भारत और दूसरे देशों के बीच कोई मैच देखे हैं और अगर देखे हैं तो कौन से? तो मैंने भारत और दूसरे देशों के बीच क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल और टेनिस के मैच देखे हैं।
आगे है, देखिए, हम भारत के क्रिकेट खिलाड़ियों के बारे में जानते हैं, है ना, उन्हें चाहते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्या किसी और खेल के भारतीय खिलाड़ियों को भी ऐसे ही सब जानते और चाहते हैं, हाँ या नहीं? और तुम्हें इसके बारे में क्या लगता है? जैसे भारत के फुटबॉल या कबड्डी टीम के खिलाड़ियों को तुम पहचानते हो? तो देखिए, मैं आपको इसका जवाब देता हूँ, थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, हम भारत के क्रिकेट खिलाड़ियों के बारे में जानते हैं और उन्हें चाहते हैं। क्यों चाहते हैं? क्योंकि यहाँ क्रिकेट का खेल काफ़ी लोकप्रिय है। हमारे खिलाड़ियों ने इस खेल में कई प्रतियोगिताएं जीतकर देश का नाम ऊंचा किया है। लोगों को अपने देश के खिलाड़ियों को जीतते हुए देखकर अपनी जीत देखने को मिलती है और इसीलिए वे इन खिलाड़ियों को बहुत चाहते हैं। हम किसी और खेल के भारतीय खिलाड़ियों को सब इतना ज़्यादा शायद नहीं जानते और ना ही इतना चाहते हैं, क्योंकि कोई और खेल हमारे देश को इतनी प्रसिद्धि और सम्मान नहीं दिला सका है। नहीं, हम भारत के फुटबॉल या कबड्डी टीम के खिलाड़ियों को नहीं पहचानते, है ना? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। आगे लिखा है, फिर हमने पूछा क्या कुछ और भी परेशानियां आई? तो खुशनूर का जवाब देखिए क्या दिया खुशनूर ने। सच में देखें तो आज जो हम हैं वह हमें आसानी से नहीं मिला। हम लड़कियों को बहुत मेहनत करनी पड़ी, घर वालों को समझाना पड़ा, कभी झगड़ा भी करना पड़ा। यह सब इसलिए क्योंकि आज भी लड़कियों को कम खेलने देते हैं। पहले समय में खेलकूद तो बहुत दूर की बात, कुछ लोग तो लड़कियों को पढ़ाते तक भी नहीं थे। मेरी माँ चाहती थी कि वे भी कुछ खास कर सकें, पर उन्हें कोई मौका नहीं मिला। इसलिए मेरी माँ मुझे पढ़ाई के साथ सभी तरह के कामों में भाग लेने को कहती हैं, फिर वे चाहे खेल हो, तैरना हो या फिर हो ड्रामा। और अफसाना ने क्या जवाब दिया? अफसाना का जवाब है, वैसे आज भी हम सबको खेल ख़त्म होते ही घर पहुंचना पड़ता है। लड़के तो खेल के बाद यहाँ वहाँ घूम कर बातें करके आराम से घर जाएं तो भी किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। मैं खुद स्कूल से घर आने के बाद अपनी मम्मी के साथ दो तीन घरों में साफ़ सफाई का काम करती हूँ, फिर पढ़ाई करती हूँ। इस सब के बाद ही खेलने जा पाती हूँ। अपने घर में भी मम्मी की मदद करती हूँ। मेरे भाई को अगर चाय चाहिए और वह ख़ुद बनाए तो माँ कहती है तीन तीन बहनें हैं, फिर भी भाई को काम करना पड़ता है। और एक लड़की ने कहा, अब जरीन के छोटे भाई को ही देखो, यह सिर्फ पाँच छः साल का है, वह भी बोलता है मम्मी तुम दीदी को क्यों भेजती हो, दीदी अच्छी नहीं लगती ग्राउंड में खेलते हुए। मगर उससे पूछा कि तू खुद खेलेगा तो बोलता है हाँ मैं तो लड़का हूँ, खेलूँगा। अफसाना कहती है, लेकिन सभी बच्चों के लिए खेलना अच्छा है, कितना फ़ायदा होता है खेलने से, यह यह हम अब समझें। मैं चाहती हूँ कि मैं बहुत अच्छी खिलाड़ी बनूँ ताकि सब लड़कियाँ और लड़के भी चाहें कि वे मेरे जैसे बने। अब देखिए, फिर हमें चर्चा कहने करने को कहा जा रहा है। क्या चर्चा करनी है? लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनकी पसंद के कामों से रोका जाए तो क्या होगा? तो सुनिए दोस्तों, लड़कियों को पढ़ाई, खेल या उनकी पसंद के कामों से रोका जाए तो उनकी प्रतिभा दबी रह जाएगी, साथ ही उनका मानसिक और शारीरिक विकास भी पूर्ण रूप से नहीं हो पाएगा, है ना?
इसके बाद में आगे क्या लिखा है, अगर तुम्हें किसी खेल या ड्रामे में शामिल होने से रोका जाए तो तुम्हें कैसा लगेगा? तो भाई अगर मुझे किसी खेल या ड्रामे में शामिल होने से रोका जाए तो मुझे तो बहुत बुरा लगेगा और मेरा किसी भी काम में मन नहीं लगेगा। फिर आगे है, खेल के क्षेत्र में तुमने किन किन महिला खिलाड़ियों के बारे में सुना है, कौन कौन और किस खेल में है? तो देखो मैं आपको बताता हूँ, मैंने प्रतिभा पाटिल के बारे में सुना है, वो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति हैं। इंदिरा गांधी के बारे में सुना है, वो भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री हैं। इसके बाद में लिखा है कि इसके बाद में मैंने किरण बेदी के बारे में सुना है, वो पुलिस विभाग में है। बचेंद्री पाल के बारे में सुना है, वो भारत की पहली महिला है जो एवरेस्ट पर चढ़ी थी। तो इन सब के बारे में मैंने सुना है खेल के अलावा। फिर आगे लिखा है क्या कि तुमने अपने खेल के सॉरी ये तो हो गया है। तुम्हें क्या लगता है कि पहचान बनाने वाली महिलाओं के नाम पुरुष या लड़कों के नाम की अपेक्षा कम जाने जाते हैं, ऐसा क्यों? तो सुनिए, मुझे ऐसा लगता है दोस्तों कि पुरुष या लड़कों के नामों की अपेक्षा पहचान बनाने वाली महिलाओं के नाम कम जाने जाते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि आज भी हमारे समाज में महिलाओं की शिक्षा और विकास पर पुरुषों की तुलना में कम ध्यान दिया जाता है तथा महिलाओं को बराबर का दर्जा नहीं दिया जाता है। अतः अगर महिलाएं अपनी अलग पहचान बनाने की कोशिश करती हैं तब भी उनका नाम पुरुषों की अपेक्षा कम जाना जाता है। फिर आगे क्या लिखा है, अगर सभी लड़कियों को खेल या ड्रामे का मौका न दिया जाए तो ऐसी दुनिया तुम्हें कैसी लगेगी? ऐसा ही सभी लड़कों के साथ हो तो तुम्हें कैसा लगेगा? तो सुनिएगा, अगर सभी लड़कियों को खेल या ड्रामे का मौका ना दिया जाए तो इस दुनिया में पुरुष प्रधानता नज़र आएगी दोस्तों। हर क्षेत्र में केवल पुरुष ही नज़र आएंगे, जिससे ये दुनिया बहुत ही पिछड़ी नज़र आएगी। ठीक इसी तरह सभी लड़कों के साथ भी ऐसा हुआ तो हमें बहुत बुरा लगेगा और अजीब लगेगा, क्योंकि हर जगह केवल महिलाएं ही नज़र आएंगी, है ना? ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या प्रश्न है। क्या तुम किसी लड़की या महिला को जानते हो जिसके जैसा तुम बनना चाहते हो? फिल्म एक्टर और मॉडल को छोड़कर कुछ सोचो। तो देखिए, मैं किरण आ, मेरी एक बहन है, वो कहती है कि वो किरण बेदी बेदी जैसी बनना चाहती है और नाम कमाना चाहती है, अपने देश की रक्षा में कुछ योगदान देना चाहती है। ठीक है ना? आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। फिर आगे देखो, आफरीन कहती है, मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि जब तुम कुछ बनने का सपना देखते हो तो उसे करने की पूरी कोशिश करो। खुशनूर कहती है, अगर यह लगता है कि हमें कुछ बनना है तो उसके लिए पहले खुलकर कहना चाहिए, अपनी इच्छा बतानी चाहिए। अगर यह नहीं किया तो बाद में पछतावा होगा। हमने कहा, तुम्हारे बारे में अखबार में आया, अब इस किताब में भी तुम्हारे बारे में छपेगा। यह सोचकर तुम्हें कैसा लगता है? आफरीन कहती है, यह जानकर बहुत खुशी हुई, अजीब सी खुशी। ऐसा लगता है कि हम और अच्छा खेलें, अपने इलाके का, देश का नाम आगे बढ़ाएं। सब लड़कियां कहती है, हाँ हमारी भी यही इच्छा है। दोस्तों अब स्क्रीन पर देखिए, एक जानकारी दी है कोच सर के बारे में। मैं बहुत ध्यान से पढ़ता हूँ, आप कान से सुनिएगा।
इस टीम की शुरुआत करने वाले और इन्हें खेल सिखाने वाले नूर खान ने बताया, इस इलाके में यह एक ही ग्राउंड है खेलने के लिए। मुंबई की यह जगह बहुत भीड़ भाड़ वाली है। वहीं है हमारा छोटा सा मैदान, बच्चू खान प्लेग्राउंड। मुस्तफ़ा खान नाम के एक आदमी हमारे यहाँ रहते थे। उनसे सब बहुत डरते थे, मगर बच्चे उन्हें बेहद चाहते थे, इसलिए उन्हें सब बच्चू खान कहने लगे। तब इस जगह पर आज जैसा ग्राउंड नहीं था। यह मिट्टी के मैदान में वे बच्चों को खेल सिखाते, उन बच्चों में हम भी थे। बच्चू खान की लगन से ही हमारे यहाँ के कई लोग आज विदेशों की टीमों के साथ मैच खेलते हैं। हमने भी बच्चू खान की तरह अपने इलाके के बच्चों को तैयार किया है। आज हमारी टीम में कई अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी हैं। कुछ खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार भी मिला है। नूर खान ने बताया, पिछले कुछ सालों से हमने यहाँ की लड़कियों की टीम भी तैयार की है। हमारी लड़कियाँ महाराष्ट्र के लिए भी खेलती हैं। सभी बहुत मेहनत करती है। हमारे लड़के लड़कियाँ अलग अलग तरह के परिवारों से आते हैं। कोई छोटे घर से तो कोई और थोड़े बड़े, कोई उर्दू मीडियम से तो कोई अंग्रेज़ी, मगर यहाँ आकर ये सब एक ही टीम बनाते हैं। मुझे उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आ रही होगी। फिर आगे है सोच कर लिखो। अब देखिए कितनी इंटरेस्टिंग चीज़ें हमसे पूछी जा रही हैं। देखो यहाँ पे हमसे पूछा गया है बच्चों, अखबार की रिपोर्ट में लिखा था अफसाना दीवार फान चुकी है, लिंग भेद की दीवार भी जो इसकी माँ ने खड़ी की है। अब सोचकर अपने शब्दों में लिखो कि वह कौन सी दीवार थी और लिंग भेद भेद का क्या मतलब होगा। तो भाई अपना उत्तर तो आप ही को लिखना है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, वह दीवार लड़के और लड़कियों में किए जाने वाले अंतर यानी भेद की थी। लिंग भेद का मतलब है दोस्तों लड़के लड़की में भेदभाव करना, अंतर करना। क्या है ना, पहले ज़माने में और आज भी कुछ गाँव में लोग ऐसा मानते हैं कि लड़कों को पढ़ने का, खेलने का और हर तरह के काम करने का अधिकार है, किंतु लड़कियों को केवल घर का काम करने में रुचि दिखानी चाहिए। वे सोचते हैं दोस्तों कि पढ़ाई और खेल लड़कियों के लिए नहीं बने और ये सिर्फ लड़कों के लिए ही है। लेकिन आज ज़माना जो है ना वो काफ़ी हद तक बदल चुका है। आज लड़कियों को भी पढ़ने और खेलने का पूरा मौका दिया जाता है दोस्तों। हालांकि अभी भी कुछ गांव और तबके हैं जहां पर ये लिंग भेद की दीवार बरकरार है। आगे है हम क्या समझें, इसमें हमसे पूछा जा रहा है क्या, दो प्रश्न। पहला है तुम क्या सोचते हो, लड़के लड़कियों के खेलों में अंतर करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ, लड़के लड़कियों के खेलों में दोस्तों अंतर नहीं करना चाहिए। लड़कियाँ भी लड़कों की तरह हिम्मत, मेहनती तथा प्रभा प्रतिभाशाली होती हैं। आज लड़कियाँ क्षेत्र में आगे निकल चुकी है, वह एवरेस्ट पर फतह कर चुकी है, अंतरिक्ष में जा पहुंची है तथा देश का शासन भी चला रही है। अतः किसी भी क्षेत्र में लड़कियां लड़कों से पीछे नहीं हैं। इसके बाद है अगर तुम अपनी टीम के लीडर बनोगे तो अपनी टीम को तुम कैसे तैयार करोगे। तो दोस्तों अगर हमें अपनी टीम के लीडर बनने का मौका मिले तो हम अपनी टीम को निम्न प्रकार से तैयार कर सकते हैं। कैसे कैसे सुनिएगा ध्यान से। सबसे पहले तो उन्हें किस तरह मेहनत और सच्चाई से खेलना है यह बताएंगे। फिर एक दूसरे के साथ मिलजुल कर आपसी सहयोग बनाने को कहेंगे। फिर एक दूसरे की गलती को संभाल लेने और एक दूसरे की कमजोरी का मजाक ना बनाकर ना उड़ाकर उसे दूर करने को कहेंगे। फिर टीम के लिए एक होकर खेलने को कहेंगे और अंत में हर रोज़ प्रैक्टिस करने के लिए कहेंगे, है ना? दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छा लगा होगा, बहुत पसंद आया होगा। अगर सच में पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दीजिएगा बच्चों, और अपने दोस्तों के साथ में इस चैप्टर की लिंक को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो वो भी इस वीडियो को देखें, इस चैप्टर को समझ पाएँ। और आपसे मेरी फिर जल्दी मुलाकात होने वाली है अगले नए चैप्टर में, अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।